हेलो फ्रेंड्स, आपके यूट्यूब चैनल maths WIZARD में आपका स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में जो है हम लोग RATIONAL NUMBER के बारे में डिस्कशन करेंगे और RATIONAL NUMBER के बारे में डिस्कस, उसके TYPES के बारे में डिस्कशन करेंगे और डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ कैसे आप डिफरेंट मतलब डिफरेंट डिफरेंट कंडीशन में आप, अ, RATIONAL NUMBER को कैसे आइडेंटिफाई कर पाइएगा उसके बारे में भी इस वीडियो में जो है हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और समझते हैं। तो सबसे पहले हम लोग डिस्कस करते हैं कि RATIONAL NUMBER का डेफिनेशन क्या होता है। यहाँ मैंने लिखा RATIONAL NUMBER, rational, RATIONAL NUMBER, इसका डेफिनेशन होता है a number, a number which is, which is written, written in the form of, form of P by Q where, where P and Q are integers, P and Q are integers, and also and Q not equal to 0. तो ये हमारा डेफिनेशन हो गया कि RATIONAL NUMBER हम लोग उसको कहेंगे जिस नंबर को p by q के फॉर्म में लिखा जा सके और जहाँ पर p और q जो है आपका इंटीजर्स हो और q जो है वो नॉट इक्वल टू जीरो हो, q जो है वो नॉट इक्वल टू जीरो हो, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, उसको हम लोग RATIONAL NUMBER कहेंगे। अब एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। एग्जाम्पल में हो गया जैसे वन बाई टू, यहाँ पर क्या है वन बाई टू, नॉमिनेटर में वन है और डिनोमिनेटर में क्या आपका टू है, यानी कि दोनों नॉमिनेटर बाई डिनोमिनेटर में देखते हैं तो ये भी इंटीजर्स और ये भी इंटीजर्स है। फिर आपका हो गया थ्री बाई फोर, ठीक है, तो नॉमिनेटर थ्री है और डिनोमिनेटर फोर है, तो ये क्या हो गया, ये जो है हमारा हो गया, अ, इंटीजर्स और ये भी जो है इंटीजर्स, तो ये भी हमारा RATIONAL NUMBER हो गया। उसके बाद, अ, माइनस फाइव बाई एट हो गया, तो ये भी हमारा क्या हो गया, ये भी हमारा RATIONAL NUMBER हो गया। कैसे, ये हमारा RATIONAL NUMBER हो गया क्योंकि ये भी माइनस फाइव भी क्या है, इंटीजर्स है, और एट भी जो है वो क्या है, इंटीजर्स है। लेकिन यहाँ पर एक टर्म लिखा हुआ है कि q not equal to zero, मतलब q जो है मतलब डिनोमिनेटर भी किसी भी केस में जीरो नहीं होना चाहिए। मतलब कि q positive हो जाए कोई दिक्कत नहीं है, q negative हो जाए कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन q आपका जीरो नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर आपका q zero हो जाएगा तो इसका जो ये कंडीशन है वो क्या हो जाएगा, आपका फेल हो जाएगा। जैसे कि मैं आपको समझाता हूँ, जैसे कि मैंने यहाँ लिख दिया three by zero, three by zero, तो ये क्या हो गया आपका, ये आपका RATIONAL NUMBER नहीं हुआ। ये आपका RATIONAL NUMBER इसीलिए नहीं हुआ क्योंकि अभी तक पता ही नहीं है कि जीरो का टेबल कितना बार पढ़ेंगे कि थ्री आएगा। तो ये किसी भी केस में जो है वो Q आपका डिनोमिनेटर जीरो नहीं होना चाहिए, ठीक है। इस बात का जो है वो बहुत ही केयरफुल होकर के ध्यान रखना चाहिए, अ, RATIONAL NUMBER को समझने के लिए। अब आपका RATIONAL NUMBER दो टाइप का होता है, उसके बारे में डिस्कशन करते हैं। एक होता है positive, positive, positive rational, rational number. इसमें क्या होता है, rational number in which, rational number in which nominator, nominator and denominator, denominator either same sign, ठीक है। मतलब कि ऐसा RATIONAL NUMBER जिसमें नॉमिनेटर और डिनोमिनेटर जो हो वो क्या होना चाहिए, सेम साइन का होना चाहिए, तब हम उसको जो है वो क्या बोलेंगे, उसको हम लोग पॉजिटिव, अ, RATIONAL NUMBER कहेंगे। एग्जाम्पल में आपका हो गया, यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं एग्जाम्पल में, जैसे कि मैंने लिखा minus one by minus two, यहाँ पर क्या है, नॉमिनेटर है माइनस वन और डिनोमिनेटर है माइनस टू, और नॉमिनेटर और डिनोमिनेटर का क्या है, सेम साइन है। तो आप इसको ऐसे, इसको माइनस, ये क्या हो जाएगा, माइनस माइनस कैंसिल होकर के आपका वन बाई टू। तो अगर आपका नॉमिनेटर वन बाई टू आ गया, यानी पॉजिटिव आ गया, तो अगर आपका नॉमिनेटर में और डिनोमिनेटर दोनों में आपका निगेटिव साइन है तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर ये तो ऑलरेडी हो ही गया plus three by plus four, मतलब कि नॉमिनेटर और डिनोमिनेटर में दोनों में जब सेम साइन होगा तब हम लोग उसको पॉजिटिव RATIONAL NUMBER कहेंगे, ठीक है। इसका सेकेंड टाइप होता है negative, negative rational, rational number.
इसके एग्जाम्पल में जो है क्या हो गया, इसका डेफिनेशन हो गया rational number in which nominator nominator and denominator are of different sign, different sign. मतलब कि निगेटिव RATIONAL NUMBER का आपका डेफिनेशन हो गया कि ऐसा RATIONAL NUMBER जिसमें कि आपका नॉमिनेटर और डिनोमिनेटर जो है वो डिफरेंट डिफरेंट साइन का होना चाहिए। एग्जाम्पल में आपका हो गया माइनस फाइव बाई फोर। यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि माइनस फाइव बाई फोर जो है वो नॉमिनेटर क्या है, पॉजिटिव है, और डिनोमिनेटर क्या है, सॉरी नॉमिनेटर जो है निगेटिव है और डिनोमिनेटर जो है पॉजिटिव है। मतलब नॉमिनेटर और डिनोमिनेटर दोनों का जो साइन है वो क्या है, डिफरेंट साइन है। Three, three by minus five, three by minus five. इस वाले एग्जाम्पल में हम लोग देख सकते हैं कि पॉजिटिव नॉमिनेटर पॉजिटिव है और डिनोमिनेटर जो है वो क्या है, डिनोमिनेटर जो है वो क्या है, निगेटिव है। डिनोमिनेटर जो है वो निगेटिव है, मतलब दोनों नॉमिनेटर और डिनोमिनेटर का जो है वो डिफरेंट साइन है, तो इसको हम लोग नेगेटिव RATIONAL NUMBER कहेंगे। तो ये टाइप हो गया, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। अब मैं आपको बताता हूँ कि डिफरेंट डिफरेंट नेचुरल नंबर को, होल नंबर को भी जो है हम लोग क्या कहते हैं, RATIONAL NUMBER कहते हैं। उसको मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। और अगर आपको डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चन आएगा जिसमें आपसे पूछेगा कि इस नंबर को आइडेंटिफाई करके बताइए कि कौन सा जो नंबर है वो ये RATIONAL NUMBER है कि नहीं, तो इन सब चीज़ों को डिस्कस करने से और अगर आप इसको देखते हैं तो आपको बहुत ही प्रॉपर वे में कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। और इस टाइप के क्वेश्चन जब अगर आपको एग्जामिनेशन में आएगा तो आपको हेल्प करने में, मतलब सॉल्व करने में किसी प्रकार का कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो पहला जो है हमारा पहला कंडीशन जो है, जितना भी नेचुरल नंबर होता है, जितना भी नेचुरल नंबर, नेचुरल नंबर मैंने आपको डेफिनेशन बताया था कि काउंटिंग नंबर को नेचुरल नंबर कहते हैं। तो सारे नेचुरल नंबर को जो है हम लोग क्या कह सकते हैं, सारे नेचुरल नंबर को हम लोग RATIONAL NUMBER कह सकते हैं, क्योंकि सारे नेचुरल नंबर को पी बाई क्यू के फॉर्म में लिखा जा सकता है। जैसे कि आपका हो गया वन है, टू है, थ्री है, ये आपका नेचुरल नंबर हो गया, natural number one two three four five six seven eight. तो इन सब सारे नंबर को, क्योंकि आपका RATIONAL NUMBER का डेफिनेशन नहीं पता था कि p by q के फॉर्म में होना चाहिए और q आपका नॉट इक्वल टू जीरो होना चाहिए, तो यहाँ पर लिखते हैं आ, ये था वन, वन बाई वन, ये भी आपका p बाई क्यू के फॉर्म में है और p और बाई क्यू के फॉर्म में है, और p भी आपका मतलब नॉमिनेटर भी आपका इंटीजर्स है और डिनोमिनेटर भी आपका इंटीजर्स है, टू बाई वन। तो यहाँ पर भी ये भी क्या है आपका, ये भी जो है आपका RATIONAL NUMBER है। कैसे? क्योंकि उसके कंडीशन को फॉलो कर रहा है, क्योंकि ये आपका p बाई क्यू के फॉर्म में है, टू बाई वन, और साथ ही साथ आपका टू भी इंटीजर्स है, मतलब नॉमिनेटर भी आपका इंटीजर्स है, और वन जो है आपका, वन जो है डिनोमिनेटर वो भी आपका इंटीजर्स है, और q not equal to zero हो रहा है। Three by one, four by one, इन सब सारे एग्जाम्पल को आप देख सकते हैं। तो ये हम लोग जो है नेचुरल नंबर को हम लोग क्या कर सकते हैं, नेचुरल नंबर को हम लोग इंटीजर्स, सॉरी नेचुरल नंबर को हम लोग RATIONAL NUMBER कह सकते हैं। दूसरा पॉइंट हो गया, जितना भी होल नंबर, होल नंबर में तो आपका सारा नेचुरल नंबर आ ही गया। जीरो के बारे में थोड़ा सा देखते हैं, तो जीरो भी आपका जो है वो <clears throat> जीरो जो भी है आपका वो क्या है, ये भी आपका RATIONAL NUMBER है। कैसे? क्योंकि जीरो को भी जीरो बाई वन के फॉर्म में लिखा जा सकता है। यहाँ पर जीरो आपका नॉमिनेटर हो गया और डिनोमिनेटर आपका जो है वन हो गया, और ये जो है जीरो आपका, अ, RATIONAL NUMBER के प्रॉपर्टी को फॉलो कर रहा है। कैसे? क्योंकि क्या बोलता है RATIONAL NUMBER के प्रॉपर्टी में हम लोग को पता है कि नॉमिनेटर भी क्या होना चाहिए, इंटीजर्स होना चाहिए, तो जीरो हमारा इंटीजर्स है, और डिनोमिनेटर भी जो क्या होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, इंटीजर्स होना चाहिए, तो वन भी हमारा इंटीजर्स है। और कंडीशन ये बोला था कि q not equal to zero होना चाहिए, मतलब नीचे वाला डिनोमिनेटर जो है आपका जीरो नहीं होना चाहिए। तो जीरो को, जीरो को भी हम लोग जो है वो क्या कर सकते हैं, रेस-, RATIONAL NUMBER इसको हम लोग कहेंगे। अगर आपसे पूछेगा तो इस मतलब इस टाइप से क्वेश्चन पूछेगा तो आपको इसको अच्छे से डिफाइन करके दिखाना होगा, ठीक है। लेकिन वन बाई जीरो हो जाएगा तो ये आपका जो है वो RATIONAL NUMBER नहीं होगा, क्योंकि मतलब उसमें p बाई क्यू के फॉर्म, मतलब p भी आपका इंटीजर्स हो गया, q भी आपका इंटीजर्स हो गया, लेकिन क्या बोला q not equal to zero होना चाहिए। तो ये किसी भी केस में जो है वन बाई जीरो जो है आपका RATIONAL NUMBER नहीं होगा। उसके बाद आपका आता है एक और कंडीशन <clears throat> इसका ये इंटीजर्स, जितना भी इंटीजर्स होगा, जितना भी इंटीजर्स होगा वो सब क्या होगा आपका RATIONAL NUMBER होगा। जैसे कि एग्जाम्पल में आपका हो गया, अ, <clears throat> एग्जाम्पल में Minus one, minus two, minus three, minus four, इन सब सारे चीज़ों को आप जो है पी बाई क्यू के फॉर्म में जो है वो लिख सकते हैं। तो सारा इंटीजर्स भी जो है आपका क्या आ जाएगा, ये आपका RATIONAL NUMBER इसको हम लोग कह सकते हैं। उसके बाद स्क्वायर और स्क्वायर रूट के बारे में तो आपको पता ही होगा, जूनियर क्लासेस में आपने पढ़ा होगा उसके बारे में, नहीं पता होगा तो मैं एक सेपरेट वीडियो में उसको जो है आपको समझाने की कोशिश करूँगा और बताऊँगा कि स्क्वायर रूट क्या होता है और उसको कैसे निकाला जाता है। स्क्वायर रूट का नाम मैं यहाँ पर इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि अभी जो आने वाला टर्म है उसका वहाँ पर उसका यूज़ मैं करूँगा RATIONAL NUMBER उसको आइडेंटिफाई करने के लिए। जैसे कि स्क्वायर रूट, जैसे कि जो परफेक्ट स्क्वायर है, जो भी परफेक्ट स्क्वायर है, परफेक्ट स्क्वायर होता क्या है इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। अगर पता है तो ठीक है और नहीं पता है तो एक बार आपका रिवीजन हो जाएगा। जैसे कि वन को आप वन इंटू वन कीजिए तो ये वन हो गया, मतलब किसी भी नंबर को दो टाइम उसी नंबर से मल्टीप्लाई करना तो आपको उसका उसका स्क्वायर मिल जाएगा। टू है तो टू इंटू टू क्या हो जाएगा, फोर हो गया। थ्री है तो थ्री मल्टीप्लाई थ्री कीजिए आपको क्या हो गया, नाइन। तो ये सब क्या है, वन का स्क्वायर वन, टू का स्क्वायर फोर और थ्री का स्क्वायर नाइन, ये हो गया आपका। और ये हो गया आपका। और यहाँ पर ये मतलब जो परफेक्ट स्क्वायर होगा तो उसका परफेक्ट स्क्वायर रूट भी निकलेगा। जैसे कि मान के चलिए फोर आपका परफेक्ट स्क्वायर है तो इसका स्क्वायर रूट क्या हो जाएगा, टू। मतलब कि फोर को कितना, कौन से नंबर से दो बार मल्टीप्लाई किए तो आपका फोर, फोर आया तो टू। तो ऐसा नंबर जो कि परफेक्ट स्क्वायर हो और जिसका परफेक्ट स्क्वायर रूट निकले उसको जो है हम लोग क्या बोलेंगे, उसको हम लोग RATIONAL NUMBER कहेंगे। एग्जाम्पल में आपका हो गया रूट नाइन लिखता हूँ तो थ्री हो जाएगा, रूट सिक्सटीन लिखता हूँ तो फोर हो जाएगा, रूट ट्वेंटी फाइव लिखता हूँ तो फाइव हो जाएगा। ये सब जो है आपका क्या हो गया, ये सब इस टाइप से आप जो है आइडेंटिफाई कर सकते हैं। मतलब आप इजली वे में इस टाइप से डिफरेंट डिफरेंट अगर आपको नंबर मिलता है तो आप जो है वो समझ सकते हैं कि RATIONAL NUMBER कैसे। अब एक होता है डेसिमल सिस्टम में भी कि कैसे डेसिमल सिस्टम में अगर आपको मिलता है तो कैसे आप उसको जो है है उसको डेसिमल सिस्टम में दिया हुआ है तो आप उसको कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि RATIONAL NUMBER है कि नहीं, उसके बारे में भी एक सेपरेट वीडियो में जो है वो डिस्कस करेंगे। तो वीडियो आपको कैसा लगा, पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं और अगर आपको ये, ये सब बेनिफिशियल लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। और अगर आपको तो नेक्स्ट, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग एक नए टॉपिक के बारे में डिस्कस करेंगे। तब तक ले दीजिए मुझे इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।